Hello friends, good evening. आपका स्वागत है स्टडी एंड रिसर्च चैनल में। मैं डॉक्टर नीलम आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज महिला दिवस वुमेंस डे पर आप सभी खासकर महिलाओं को वुमेंस डे की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और देर ना करते हुए हम चलेंगे अपनी स्टडी पे। इस तरह का वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करने वाले हैं एंशिएंट हिस्ट्री से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पे। तो थोड़ी देर के लिए हम कमेंट भी देख लेते हैं। गुड इवनिंग अनुश्री का कमेंट आया है, इसके बाद विष्णु जी का आया है। विष्णु जी, आप पंद्रह दो हज़ार सात और आठ नौ के तृतीय प्रश्न पत्र की मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी मैं आपको ये प्रश्न पत्र नहीं दे पाऊँगी क्योंकि मैं कुछ अपनी जगह पर नहीं हूँ, यानी ट्रैवल में हूँ। तो अपनी जगह पर जब मैं पहुँचूँगी तो ज़रूर कोशिश करूँगी कि आपको जो ये पेपर्स हैं वो अवेलेबल करा सकूँ। तो सॉरी, अभी तो ये पॉसिबल नहीं है। और प्रिया जी को बहुत ही पसंद आ रहा है, तो इस तरह से कमेंट आप करते रहिए, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है आपकी इस तरह से कमेंट करने पर, मुझे भी एनर्जी मिलती है और अच्छे वीडियो क्रिएट करने के लिए। तो चलिए अभी अपने वीडियो पे ही चलते हैं। तो सॉरी, वीडियो नहीं आ, कहेंगे, अपने पेपर पर चलते हैं। और आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद इस तरह के अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए। और यहाँ आ जाते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो यहाँ से हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है। हड़प्पा संस्कृति की पूर्व सीमा थी, तो हड़प्पा संस्कृति की कौन सी पूर्व सीमा थी? जैसा कि विष्णु जी ने कहा है कि आंसर ना दिखाया जाए, तो अभी हम आंसर छुपा कर ही क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आप भी वीडियो के साथ साथ अपने आंसर तैयार रखें और कोशिश करें इसे सॉल्व करने के लिए। दो मिनट का मैं आपको समय भी दूंगी। तो इसमें हमारा जो उत्तर बन जाएगा वो हो जाएगा Alamgirpur. Public service commission LT grade exam 2018 का ये प्रश्न रहा है। अभी व्याख्या देख लेते हैं। संपूर्ण सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर था। इसका विस्तार उत्तर में मांडा कश्मीर से दक्षिण में दायमाबाद महाराष्ट्र तक तथा पश्चिम में सुतका जेंडोर से पूर्व में आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश तक था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। धौलावीरा के निम्न प्रथम चरण का जमाव किस संस्कृति से संबंधित है?
तो ये संबंधित है प्राक हड़प्पा ग्रामीण संस्कृति से। Public service commission LT grade exam 2018 का ये प्रश्न रहा है। धौलावीरा गुजरात के कच्छ जिले में भाउच तालुका में स्थित है। इसकी खोज सर्वप्रथम उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में जेपी जोशी ने की थी तथा उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में आर एस विशिष्ट ने यहाँ व्यापक पैमाने पर उत्खनन कार्य करवाया। धौलावीरा के निम्नतम प्रथम चरण की समयावधि 2650 से 2500 ईसा पूर्व मानी जाती है। इस चरण में यहाँ के प्राक हड़प्पा संस्कृति के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। किस पुरा स्थल के दुर्ग में सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं? और ये प्रश्न आया हुआ है पब्लिक सर्विस कमीशन एलटी ग्रेड 2018 का। तो ये है ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा, कालीबंगा। कालीबंगा से सात अग्निकुंड का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। कालीबंगा वर्तमान में हनुमानगढ़ राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न हड़प्पीय स्थल में से किसमें चावल की खेती के प्रमाण मिलते हैं? नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करें। तो कहाँ कहाँ से चावल की खेती के हमें साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? यहाँ पे कूट भी दिया है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो कालीबंगा, लोथल, मोहनजोदाड़ो और सुरकोटडा। तो इसमें से कौन सा हमारा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें हमारा उत्तर बनेगा लोथल और मोहनजोदाड़ो। तो यहाँ हम इसकी व्याख्या देख लेते हैं और ये प्रश्न आया हुआ है, अगर इस उत्तर के अकॉर्डिंग हम जाते हैं तो हमारा उत्तर सी करेक्ट होगा। Public service commission LT grade exam 2018 का ये प्रश्न रहा है। लोथल और रंगपुर से चावल की खेती के साक्ष्य मिले हैं। विकल्प पूर्णतया सत्य नहीं है। इसके अतिरिक्त कालीबंगा से जुते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हैं। लोथल से गोदीवाड़ा मिला है। इन दोनों ही स्थलों से अग्नि वेदिका के भी साक्ष्य मिले हैं। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि जो हमारा प्रश्न का उत्तर है वो थोड़ा सा गड़बड़ है, लेकिन इसमें लोथल और रंगपुर अगर दिया रहता तो ज़्यादा ठीक था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्न में से किस हड़प्पीय स्थल से ऊंट की अस्थियां प्राप्त हुई है?
ऊंट की अस्थियां प्राप्त हुई हैं कालीबंगा से। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट होगा। यूजीसी नेट एनटीए दिसंबर 2018 का द्वितीय प्रश्न पत्र में ये प्रश्न आया हुआ है। कालीबंगा राजस्थान के गंगा नगर जिले में स्थित है। इस स्थल की खोज 1951 में अमलानंद घोष ने की। यहाँ से प्रमुख रूप से जुते हुए खेत, युगल समाधान, ऊंटों की अस्थियां, अग्निकुंड तथा अंत्येष्टि संस्कार की तीनों विधियां, पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण व दाह संस्कार के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ के मकान कच्ची ईंटों से बने हैं। नगर टीले से अलंकृत ईंटों के प्रयोग के प्रमाण मिले हैं। यहाँ पर भूमि के सबसे प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हड़प्पा सभ्यता के निम्नलिखित किस नगर में चिनाई के कार्य में तच्छित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंट के साथ किया जाता था? तो ये किया जाता था लोथल हो जाएगा। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और ये प्रश्न आया हुआ है, सॉरी एक बार फिर से प्रश्न देख लेते हैं, यहाँ कुछ गड़बड़ हो रहा है। हड़प्पा सभ्यता के निम्नलिखित न, किस नगर में चिनाई के कार्य में तच्छत प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंट के साथ किया जाता था? तो ये नहीं होगा, धौलावीरा है। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट होगा। PGT हिस्ट्री 2016 का ये प्रश्न रहा है। व्याख्या देख लेते हैं। गुजरात के कच्छ जिले में भड़ौच तालुक में स्थित धौलावीरा आज एक साधारण गांव है। इसकी खोज 1990-91 में आर एस विष्ट ने की थी। इस नगर में चिनाई के कार्य में तच्छित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता था। धौलावीरा भारत में खोजा गया दूसरा विशालतम नगर था। पहला विशालतम नगर राखीगढ़ी जो कि हरियाणा में स्थित था। निम्नलिखित किस पुरा स्थल से हड़प्पा संस्कृति के लोगों को की जल संसाधन व्यवस्था के लिए जागरूकता, तकनीक, कौशल का प्रमाण मिलता है? यहाँ पे कूट के माध्यम से हमें उत्तर देना है। इसमें धौलावीरा दिया है, मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा और कालीबंगा। और ये रहे कूट। कूट के माध्यम से हमें चूज करना है।
तो हमारा जो इसमें उत्तर बनेगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, मतलब धौलावीरा और मोहनजोदाड़ो। यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र जुलाई 2018 का ये प्रश्न रहा है। धौलावीरा एवं मोहनजोदाड़ो से हड़प्पा संस्कृति के लोगों की जल संसाधन व्यवस्था के लिए जागरूकता, तकनीकी कौशल का प्रमाण मिलती है। धौलावीरा गुजरात के कच्छ जिले में भरूच तालुक के भासर एवं मनहर नदियों के मध्य अवस्थित है। इनकी खोज जगपति जोशी ने उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में की, लेकिन इसका विस्तृत उत्खनन उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में रविंद्र सिंह विशिष्ट ने कराया। यह 16 विभिन्न आकार प्रकार के जलाशय मिले हैं जो एक अनूठा, अनूठी जल संग्रहण व्यवस्था का प्रमाण थी। मोहनजोदाड़ो में एक विशाल स्नानागार के अतिरिक्त लगभग 700 कुएं हैं। यहाँ की बेजोड़ पानी निकासी, कुएं, कुंड आदि की व्यवस्था देखकर कहा जाता है कि सैंधव निवासी जल संसाधन व्यवस्था के मामले में अत्यंत जागरूक थे। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा सभ्यता का स्थल बलूचिस्तान में स्थित है? तो डाबर कोट दिया है, सुतक, सुतका कोह दिया है, सुतका गैंडोर दिया है और सुतुर गोई दिया है। तो इनमें से कौन सा हमारा उत्तर होगा? तो इसमें जो हमारा उत्तर होगा वो होगा, सबसे पहला हो जाएगा डाबर कोट। इसके अलावा हम लेंगे सुतका कोह को और सुतका जेंडोर को, सोतुरगुई ये हम छोड़ देंगे। तो यहाँ हम कूट से उत्तर मैच कर लेते हैं, एक दो तीन, ऑप्शन सी हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र नवंबर 2017 का ये प्रश्न रहा है। भारत की प्रथम सभ्यता को सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। अब तक सिंधु सभ्यता के अवशेष उत्तर अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रदेश, पश्चिमी व पूर्वी पंजाब, कश्मीर, सिंधु, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात व महाराष्ट्र में मिले हैं। सिंधु सभ्यता के कुछ अवशेष बलूचिस्तान में भी मिले हैं, जिसमें डाबरकोट, सुतका को सुतका गैंडोर है। डाबरकोट दक्षिणी बलूचिस्तान में स्थित है। इस स्थल की खोज और लेस्ट स्टाइन ने 1928 में की। सुतका कोह दक्षिणी बलूचिस्तान में शादी कौर नदी के तट पर स्थित है। इस स्थल की खोज उन्नीस सौ बासठ में जॉर्ज डेल्स ने की। सुतका गैंडोर दक्षिणी बलूचिस्तान में दाशक नदी के तट पर स्थित है। इस नगर की खोज 1927 में ऑरेल स्टाइन ने की थी।
हड़प्पा सभ्यता के बाद में उत्खनित किस स्थल से हमें जल संचय तथा प्रबंधन का विशिष्ट साक्ष्य प्राप्त हुआ है? तो ये साक्ष्य प्राप्त हुआ है धौलावीरा से। यूजीसी नेट तृतीय प्रश्न पत्र नवंबर 2017 का ये प्रश्न रहा है। धौलावीरा की खोज भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जेपी जोशी ने की थी तथा आर एस विष्ट द्वारा यहाँ व्यापक पैमाने पर उत्खनन कार्य प्रारंभ किया। यहाँ से मध्यवर्ती प्राचीर युक्त दुर्ग के उत्तरी द्वार के पीछे बारह सौ आठ ज़ीरो मीटर लंबा, सॉरी, बारह दशमलव आठ ज़ीरो मीटर लंबा तालाब खुदाई में मिला है। इसमें वर्षा का पानी एकत्र करने के लिए 24 गुणे सत्तर मीटर की आकार का जल मार्ग बनाया गया। यहाँ से घोड़े की कलाकृतियों के अवशेष भी मिलते हैं। तो यहाँ पे सूची वाले प्रश्न आ गए हैं। पहली सूची है हड़प्पाकालीन स्थल और दूसरी सूची दी गई है पुरातात्विक अवशेष कि कौन से पुरातात्विक अवशेष किस स्थल से प्राप्त हुए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं सूची को, मोहनजोदाड़ो, लोथल, कालीबंगा और सुतका गैंडोर। तो इसे आपस में हमें मैचिंग करना है। मोहनजोदाड़ो, मोहनजोदाड़ो से जो मिला है सभी लोग जानते होंगे, प्रसिद्ध बड़ा अन्नागार। फिर लोथल, लोथल किस लिए प्रसिद्ध है? लोथल प्रसिद्ध है ईंटों से बना गोदी। कालीबंगा, कालीबंगा नगर, दुर्ग और निचली बस्ती, ये हो जाएगा वन नंबर से। और सुतका गैंडोर कर देंगे नगर, दुर्ग और किले बंद निचली बस्ती से। तो इस तरह से मैच करेंगे तो हम नीचे मैच कर लेते हैं अपना आंसर। हमने वन का सेकंड लगाया हुआ है, एक का सेकंड एक ही जगह है, ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और ये प्रश्न आया हुआ है यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र जुलाई 2017 का। एक बार सही आंसर यहाँ से फिर से रिपीट कर लेते हैं। मोहनजोदाड़ो बड़ा अन्नागार, लोथल ईंट से बनी गोदी, कालीबंगा नगर दुर्ग और निचली बस्ती, सुतका गैंडोर नगर दुर्ग और किलेबंद निचली बस्ती से।
फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ी सी जानकारी आपको देना चाहूँगी कि मंडे को आ, मैं कोशिश कर रही हूँ लाइव क्लास के लिए। पहले मैं लेती भी थी लाइव क्लास, लेकिन अभी समय अभाव के कारण मैं लाइव क्लास नहीं कर पा रही हूँ। तो मंडे ज़रूर वेट करिएगा, अगर समय मिलता है तो मंडे को हम लाइव क्लास में 4 पीएम जुड़ सकते हैं। बस ये क्लास वीकली होती है, ये ध्यान रखिएगा, पर डे ये क्लास नहीं है। और अगर आप इस तरह के और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें या आई बटन के माध्यम से भी इस तरह के प्रैक्टिस सेट और ओल्ड पेपर NTA UGC NET के और PGT TGT के पेपर्स आप देख सकते हैं। लास्ट में, वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक बार ज़रूर वॉच कराऊंगी कि कौन-कौन से वीडियोस इस चैनल पर अपलोड किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्नलिखित पुरातात्विक स्थल में से कहाँ जल भंडार का साक्ष्य पाया गया है? जल भंडार का साक्ष्य का बात कर रहा है तो ये साक्ष्य पाया गया है लोथल से। ऑप्शन ए हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र जून 2011 का ये प्रश्न रहा है। डिटेल देख लेते हैं। जल भंडारण का साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुआ है। लोथल हड़प्पा सभ्यता का एक प्रमुख स्थल है जहां से बंदरगाह के नमूने प्राप्त हुए हैं। विदित है कि लोथल खंबात की खाड़ी के नजदीक भोगवा नदी के समीप स्थित है। लोथल में सॉरी लोथल से प्राप्त गोदी का साक्ष्य इसके पूर्व विकसित बंदरगाह होने की सूचना देता है। सिंधु घाटी के लोगों को किस खेल की जानकारी थी? तो इनको जिस खेल की जानकारी थी वो था पासे का खेल। यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र दिसंबर 2011 का ये प्रश्न रहा है। सिंधु घाटी के लोगों को पासे का खेल की जानकारी थी। सिंधु सभ्यता के लोग मनोरंजन के लिए पासे का खेल, नृत्य, शिकार, पशुओं की लड़ाई आदि प्रमुख साधन थे। धार्मिक उत्सवों एवं समारोह भी समय समय पर धूमधाम से मनाए जाते थे। तो फ्रेंड्स, ये प्राचीन इतिहास के क्वेश्चंस आप देख रहे हैं। जो न्यू व्यूअर हैं उनको मैं बता दूं कि इसी तरह के क्वेश्चन मैं कल आपको मिडवल हिस्ट्री का प्रोवाइड करूंगी। उसके दो दिन बाद हम मॉडर्न हिस्ट्री के भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो जो थंबनेल देखकर आप पता लगा सकते हैं कि इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो ये जो सीरीज चल रही है येलो थंबनेल वाली, ये प्राचीन इतिहास की है और जो ग्रीन थंबनेल आप देखते हैं वो मध्यकालीन इतिहास और रेड थंबनेल में आपको आधुनिक इतिहास के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो इसीलिए मैंने डिवाइड करके अपलोड किया है ताकि आप अपनी सुविधा से जिस भी पार्ट की स्टडी करना चाहते हैं उसकी स्टडी कर सकें।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल परिपक्व हड़प्पीय स्थल से संबद्ध नहीं है? तो परिपक्व हड़प्पीय स्थल से जो संबद्ध नहीं है वो हो जाएगा सराय खोला। यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र दिसंबर 2012 का ये प्रश्न रहा है। सराय खोला मध्य पाषाणकालीन स्थल है, यह उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। यहाँ से स्तंभ गर्त का साक्ष्य मिलता है। धौलावीरा, लख लखगीर वाला, सुरकोटदा हड़प्पा स्थल है। धौलावीरा सिंध सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है। सुरकोटदा से घोड़े का साक्ष्य तथा प्लास्टिक सॉरी लिपस्टिक का साक्ष्य मिलता है। यह गुजरात राज्य में स्थित है। तो यहाँ मैं आपको जानकारी देना चाहूँगी कि मैं गुजरात से ही बिलोंग करती हूँ। मैं गुजरात पहुँचूँगी तो विष्णु जी आपको प्रोवाइड कर पाऊँगी जो क्वेश्चन, जो पेपर्स आप मांग मांग रहे हैं। अभी कुछ समय से मैं काफ़ी ट्रैवल कर रही हूँ, तो अपने प्लेस पर जब पहुँचूँगी तो ज़रूर मैं कोशिश करूँगी आपको प्रोवाइड करने के लिए उन सभी ओल्ड पेपर को। तो कुछ दिन वेट करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। सर्वाधिक हड़प्पीय पुरा स्थल किस नदी के किनारे पाए गए हैं? तो ये पाए गए हैं सरस्वती नदी। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। यूजीसी नेट तृतीय प्रश्न पत्र जून 2013 का ये प्रश्न रहा है। सर्वाधिक हड़प्पीय पुरा स्थल सर्व सरस्वती नदी के किनारे पाए गए हैं। भारत में विदित है कि हड़प्पा सभ्यता को मानव सभ्यता के विकास का प्रथम साक्ष्य माना गया है। इस सभ्यता के लोगों का जीवन अधिकांशतया नगरीय था। वर्तमान में आधुनिक नगरों के विकास का आधार हड़प्पा सभ्यता को कहा जाता, कहा जा सकता है। हड़प्पा सभ्यता की वह कौन सी विशेषता थी जो समकालीन अन्य सभ्यताओं में ज्ञात नहीं है? तो जो ज्ञात नहीं है वो हो जाएगा सूती कपड़ा। यूजीसी नेट तृतीय प्रश्न पत्र 2013 का ये प्रश्न रहा है। हड़प्पा सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता सूती कपड़ा के उत्पादन की थी, क्योंकि हड़प्पा वासियों ने सर्वप्रथम कपास का उत्पादन किया जो समकालीन अन्य सभ्यताओं में ज्ञात नहीं है। बाद में अन्य सभ्यताओं के लोगों को कपास की जानकारी हुई। ध्यातव्य है कि बंग, काली बंगा से मिट्टी के बर्तन के एक टुकड़े पर सूती वस्त्र की छाप मिली है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। किसने सर्वप्रथम भारत पर आर्यों के आक्रमण का सिद्धांत प्रतिपादित किया? तो यहाँ थोड़ा आंसर मैं छुपा नहीं पा रही हूँ जैसा कि आप लोग चाहते थे, तो आंसर आप देख सकते हैं। यहाँ हो जाएगा option A I E M Wheeler. और ये प्रश्न आया हुआ है यूजीसी नेट तृतीय प्रश्न पत्र 2013 का। हड़प्पा सभ्यता के बाद जिस सभ्यता का उदय भारत में हुआ उसे वैदिक सभ्यता कहते हैं, जिसके संस्थापक आर्य थे, इसलिए कभी-कभी वैदिक सभ्यता को आर्य सभ्यता भी कहा जाता है। विदित है कि सर्वप्रथम भारत पर आर्यों के आक्रमण का सिद्धांत मार्टिन व्हीलर ने प्रतिपादित किया, जबकि गार्डन we child एवं व्हीलर महोदय ने आर्यों के निवास स्थल को मध्य एशिया बैक्टीरिया बताया है। तो यहाँ पे स्थान नाम दिया गया है, भौगोलिक स्थिति पूछी गई है और कूट के माध्यम से हमें उत्तर देना है। मेलुहा, दिलमुन, मक्कान और कुरगांव। तो मेलुहा किससे संबंधित होगा? मेलुहा हो जाएगा सिंध क्षेत्र से। दिलमुन, दिलमुन हो जाएगा बहरीन से। मक्कान, मक्कान, मक्कान को हम करेंगे मकरान तट से और कुरगांव मध्य एशिया से। ए का सेकंड, ए का सेकंड एक ही जगह है, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और ये प्रश्न आया हुआ है यूजीसी नेट तृतीय प्रश्न पत्र 2013 का ये प्रश्न रहा है। मेलुहा सिंधु क्षेत्र, दिलमुन बहरीन, मक्कान या म-, माकन हो जाएगा मकरान तट से और कुरगांव हो जाएगा मध्य एशिया से। फिर से सूची वाला प्रश्न आ गया है और यहाँ दिया गया है जाली प्रकार की उत्खनन पद्धति, स्तर विन्यास का सिद्धांत, रेडियो कार्बन तिथि क्रम पद्धति और त्रिआयामी मापन पद्धति। तो इसे आपस में हमें सुमेलित करना है। <clears throat> तो यहाँ पे सबसे पहले जाली प्रकार की उत्खनन पद्धति, इसे हम कर देंगे मार्टिन, ये आर ई एम व्हीलर से। फिर स्तर विन्यास का सिद्धांत, तो स्तर विन्यास का सिद्धांत हो जाएगा थॉमस जेफरसन से। रेडियो कार्बन तिथि पद्धति ये हो जाएगा एफ डब्ल्यू लिबी से और त्रिआयामी मापन प्रिंट रिवर्स से, प्रिंट रिवर्स से हो जाएगा। तो इस तरह से अगर हम सुमेलित करते हैं तो हम देख लेते हैं इसका आ, ए का सेकंड, एक ही दो जगह दिख रहा है, ए का सेकंड इसके बाद <clears throat> बी का थर्ड, बी का थर्ड ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और ये प्रश्न आया हुआ है यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र 2014 का ये प्रश्न रहा है। विद्वान E R E M Wheeler महोदय ने हड़प्पा सभ्यता की खोज के लिए जाली प्रकार की उत्खनन पद्धति को अपना, अपनाने का सुझाव दिया था, जबकि स्तर विन्यास सिद्धांत थॉमस जेफरसन ने रेडियो कार्बन तिथि पद्धति को एफ डब्ल्यू टी वी ने सुझाया था। पी पिट रिवर्स ने त्रिआयामी मापन पद्धति के द्वारा हड़प्पीय साक्ष्य को मापने का प्रयास किया। तो ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसे भी सॉल्व कर लेते हैं हम। हड़प्पा सभ्यता के विनाश का सिद्धांत और इसके समर्थक कौन रहे हैं, इसे आपस में हमें मैचिंग करना है। तो आर्य आक्रमण दिया हुआ है, सिंधु नदी के प्रवाह क्रम में परिवर्तन और क्रमशः शुष्कीकरण और निरंतर बाढ़ दिया गया है। तो इसको कैसे हम मैच करेंगे, सबसे पहला देखते हैं आर्य आक्रमण। तो आर्य आक्रमण किसने कहा है कि आर्यों के आक्रमण से ऐसा हुआ था? तो ये हो जाएगा यहाँ पे आर पी चंद्रा व मार्टिन व्हीलर। सिंधु नदी के प्रवाह क्रम में परिवर्तन, ये हो जाएगा एच टी लैम्ब्रिक। क्रमशः शुष्कीकरण, शुष्कीकरण हो जाएगा एल आर मुगल से। फिर निरंतर बाढ़ एक ही बच रहा है रॉबर्ट एल रेक्स व जॉर्ज एफ डेल्स से। नीचे देख लेते हैं, हमने ए का फोर लगाया है, फोर दो जगह दिख रहा है। फिर बी का हमने लिया है one, four one, option A हमारा करेक्ट होगा। यूजीसी नेट द्वितीय प्रश्न पत्र 2015 का ये प्रश्न रहा है। एक बार रिपीट कर लेते हैं। आर्य आक्रमण R P Chandra Martin Wheeler, Sindhu नदी के प्रवाह क्रम में परिवर्तन एच टी लैम्ब्रिक, क्रमशः शुष्कीकरण एल आर मुगल्स, निरंतर बाढ़ Robert L Rex, George F Dales. तो यहाँ पर ये क्वेश्चन की सीरीज आज हमारी खत्म होती है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ वीडियोस मैं आपको दिखा रही हूँ इसकी प्लेलिस्ट। तो इन वीडियोस में से चूज़ करके जो भी वीडियोस आपके काम का हो वहाँ जाकर आप इसकी पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं।
मैं एक बार मूव करके आपको दिखा देती हूँ। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो में जब भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुँच सके। और महिला दिवस की आप सभी को फिर से एक बार शुभकामनाएं। Okay friends, take care and bye bye.